आज आजमगढ़ में कांग्रेस नेत्री प्रियंका गांधी जनसभा को संबोधित करेंगी, लेकिन उनकी जनसभा से कांग्रेस को कितना फायदा होगा, इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ कांग्रेस के कार्यकर्ता और आजमगढ़ की जनता मौजूद है। हम इन्हीं से जानेंगे कि आखिरकार एक वक्त था जब कांग्रेस का ये गढ़ माना जाता था, लेकिन आज ऐसा क्या हुआ कि कांग्रेस ने अपनी जमीन खो दी और समाजवादी पार्टी ने यहां पर अपनी नई जमीन तैयार कर ली। जो कार्यकर्ता हैं, सबसे पहले हम उन्हीं से बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार ऐसा क्या हुआ कि कांग्रेस ने अपनी पुरानी जमीन को खो दी और आज समाजवादी पार्टी ने अपनी जमीन बना ली।
जात धर्म पर लड़ाने के लिए आसामी पार्टियों ने काम किया। अब जनता जागरूक हो चुकी है। अब जनता जो कांग्रेस को वोट करेगी और प्रियंका गांधी और राहुल गांधी के हाथों को मजबूत करेगी। अब हम लोग जो है कहा कि कांग्रेस के साथ हैं। कब तक लोग जात धर्म पर और जात वात पर लड़ाई करेंगे?
यानी कांग्रेस की जमीन खत्म होने के पीछे जाति, धर्म और मजहब बड़ी वजह है।
ये बड़ी वजह है, सही कह रहे हैं ये। और दूसरी एक बात और मैं कहना चाहता हूँ कि जब भी पूरे उत्तर प्रदेश में कोई भी आपदा आई, कोई भी जनता के ऊपर परेशानी हुई, कोई रोड पे लड़ाई लड़ते हुए दिखा तो प्रियंका गांधी दिखी है। चाहे हमारे यहाँ बिलरियागंज देख लीजिए, चाहे हाथरस देख लीजिए, चाहे जहाँ भी उत्तर प्रदेश में कोई भी आपदा आई है, हर आपदा के वक्त कोई नेता नजर आया रोड पे तो प्रियंका गांधी नजर आई। ये सच है, ये पूरी दुनिया देखी है।
नहीं, ये तो बिल्कुल सच बात है कि प्रियंका जी इस बार काफी ज्यादा एक्टिव दिखी, जगह जगह उन्होंने जनसंपर्क किया, डोर टू डोर कैंपेनिंग की, जनसभाएं की और कांग्रेस के लिए एक मजबूत जमीन तैयार करने की कोशिश की।
हाँ, ये पूरी दुनिया देखी है।
लेकिन आज की इस जनसभा से कितने मायने निकाले जाएंगे राजनीतिक?
देखिए, मैं एक पंक्ति में पूरी बात कहूंगा, जितेंद्र मिर्जापुरी कवि हूं। जिस तरह से उन्होंने कोशिश की है, यह समझना चाहिए जनता को कि जन जन की पुकार पे दौड़े चले आएंगे और प्रतिज्ञा करते हैं, प्रतिज्ञा पत्र के हर वचन का वादा हम निभाएंगे। अरे जल भी गया तो थोड़ा इंतजार करना, पावन विकास बन के हवा में उड़ते चले आएंगे।
इन्होंने पंक्तियों में बहुत कुछ कह दिया, लेकिन इस बार आजमगढ़ में कौन से मुद्दे होंगे जिन पर जनता मतदान करेगी?
विकास के विकास से यानी कुछ हुआ नहीं आजमगढ़ में है। और इंशाअल्लाह वही कांग्रेस ही अब की आएगी। आप।
जनता जनता अब जागरूक हो चुकी है, युवा जागरूक हो चुका है।
आप बताइए क्या कहेंगे?
अगर कहीं का युवा अगर जागरूक हो जाए तो सरकार समझ लीजिए वहीं वो उसी की बनेगी।
अगर युवाओं की बात की जाए तो उत्तर प्रदेश में युवा निर्णायक भूमिका में है। युवा जिसे चाहेंगे वही मुख्यमंत्री बनेगा।
बिल्कुल बिल्कुल सच बात है। युवा ही एक जो है कौम की ताकत होती है और ये ये युवा जो मैदान में आ जाएंगे तो जाहिर सी बात है उसको जीत हासिल होगी। लेकिन एक चीज़ मैं आपको बता दूं, कांग्रेस पार्टी क्यों पीछे रह गई थी? क्योंकि इसके मुखिया जो बदले हैं बीच में जो आए हैं कांग्रेस में राहुल गांधी जी और प्रियंका गांधी जी से पहले जो भी लीडरशिप हुई है वो जो है अच्छा व्यवहार किए नहीं है जिसकी वजह से जो है बड़ा बिखराव रहा है। इनके आने से एक नई जान कांग्रेस से पैदा हुई है एक हौसला पैदा हुआ है और इन्होंने बड़ी मेहनत की है और पूरे प्रदेश में मेहनत किया है चाहे जो भी मामला हो लॉकडाउन का मामला रहा हो उसमें भी जो है मजदूर का मामला हो
यानी आपका कहना है कि प्रियंका जी और राहुल जी लगातार मेहनत कर रहे हैं और उसका फल देखने को मिल रहा है।
इनसे उम्मीद है इन्हीं से उम्मीद है हाँ इन्हीं से उम्मीद है।
युवाओं की बात हो रही है तो युवा क्या सोचता है उससे भी तो जान लें। आप बताइए क्या कहेंगे, युवा क्या सोचता है आजमगढ़ का?
नौजवानों और बेरोजगारों के लिए जितनी कांग्रेस पार्टी लड़ी है और नौकरियों के लिए और 20 लाख नौकरियाँ हमारी बहन प्रियंका जी देने जा रही हैं और पूरे प्रदेश में कांग्रेस सरकार बनने जा रही है। हम यही कहना चाहते हैं। सत्तर सालों सब कहते हैं सत्तर साल सत्तर साल सत्तर साल में कुछ नहीं किया। सत्तर साल में जहाँ तुम हो आज वो कहाँ खड़े हो तुम? कांग्रेस की ही देन है और कांग्रेस ही आ रही है इस देश में और प्रदेश में।
यानी युवा जोश में दिख रहे हैं। आप बताइए, आप तो पार्टी के सक्रिय कार्यकर्ता भी हैं और प्रत्याशी भी हैं, क्या कहेंगे प्रवीण जी कि कांग्रेस इस बार आजमगढ़ में खाता खोलेगी या नहीं?
हम हम देखिए, हम बताएँ आपसे, ये आजमगढ़ जनपद का मतदाता तय करे, उसकी भी कुछ ज़िम्मेदारी है। आपके माध्यम से आजमगढ़ जनपद के मतदाताओं को मैं कहता हूँ कि मैं पहले विमर्श छेड़ रखा हूँ कि सत्तर, बत्तीस साल से सत्ता में हम नहीं उत्तर प्रदेश में, और आजमगढ़ जनपद में, आजमगढ़ जैसे जनपद में जिसको आपने समाजवादियों का गढ़ कहा है, वहाँ पर आज भी सत्तर फ़ीसदी काम हमने अकेले कराया है। इसको चुनौती के रूप में मैंने कहा है कि अगर साबित नहीं कर दिया तो राजनीति से संन्यास ले लूँगा। अभी तक कोई आया नहीं, एक बात। दूसरी बात, जो मुसलमान बत्तीस सालों तक उनको वोट दिया, जब एनआरसी के मामले को लेकर ढाई सौ महिलाओं पर, निहत्थी महिलाओं पर लाठीचार्ज की गई, वाटर कैनन, रबड़ की गोलियाँ, उनका जब उत्पीड़न उत्पीड़न किया गया, समाजवादी पार्टी को लेकर बाउंड्री के अंदर मिल करके चले आए। कौन लड़ा? जिस, जिसको जिसको आजमगढ़ की जनता बत्तीस सालों से उपेक्षित रखी थी। हम नहीं जानते थे उन महिलाओं का नाम क्या है, कौन है। एसएसपी की धमकी, डीएम की धमकी, उसके बावजूद भी गए, उनको संबल प्रदान किए और प्रियंका गांधी जी आए, उनको उनको बुलाया गया, उनको संबल प्रदान किए। एक चीज़ अभी और, और, और सुन, नहीं सुन लीजिए,
तो यानी कुल मिला के यह कहा जाए कि कांग्रेस इस बार मजबूती से चुनाव लड़ रही है आजमगढ़ में।
पूरी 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 बात, पूरी बात।
आप बताइए, आप क्या कहेंगे?
हमारा जो संगठन खत्म हो गया था, बत्तीस साल से हमारा संगठन नहीं था, सन नवासी के बाद हमारा संगठन खड़ा हुआ है। चार सौ
नहीं, क्या वजह रही कि संगठन खत्म हुआ?
यही पोलराइजेशन था, हिंदू मुसलमान, हिंदू मुसलमान, जात पात की राजनीति कांग्रेस नहीं करती। कांग्रेस देश की राजनीति करती है, देश की विकास की बात करती है। आज जो भी दिया है हिंदुस्तान को कांग्रेस ने दिया है। और मैं इसके ज़रिए आपको एक शेयर करना चाहता हूँ जो हमारी कांग्रेस पार्टी का है, मेरे जुनू का नतीजा निकलेगा ज़रूर, मेरे जुनू का नतीजा निकलेगा ज़रूर, स्याह समुंदर से नूर निकलेगा ज़रूर। इस बार हम लोग यहाँ सरकार बनाएँगे और हमारी बहुत अच्छी हालत है, हम दसों सीट पर बहुत मजबूती से लड़ रहे हैं।
चलिए आप बताइए, आप भी आजमगढ़ के रहने वाले हैं, कौन से ऐसे मुद्दे हैं जो इस बार चुनाव में चुनावी मुद्दे बन के निकले हैं और उन्हीं मुद्दों पर जनता वोट करेगी?
शिक्षा और रोजगार। शिक्षा यहाँ पे देखिए दो साल से स्कूल और कॉलेज सब बंद है। बच्चे गांव में जा, चले जाइए तो बच्चे आ, उनकी स्थिति कैसी है हर गार्जियन बता देगा। और बेरोजगारी रोजगार का मुद्दा सबसे अहम मुद्दा है। हम युवा हैं, आज हमको रोजगार चाहिए। अगर रोजगार नहीं है तो क्या स्थिति होगी परिवार की?
बिल्कुल, रोजगार बड़ा मुद्दा है इस बार के चुनाव में।
जी, रोजगार बहुत बड़ा मुद्दा है, शिक्षा बहुत बड़ा मुद्दा है और कांग्रेस पार्टी एक ऐसी पार्टी है कि सबको लेकर चलती है, कोई जात धर्म का ये राजनीति नहीं करती है।
यानी कुल मिला के ये कहना चाहते हैं सबका साथ सबका विकास।
सबका विकास, सबका साथ सबका विकास। मैं आज आपसे कहता, आपके चैनल के माध्यम से ये कहना चाहता हूँ कि भाजपा वाले कहते हैं कि सवर्ण की पार्टी है, यादव जी कहते हैं यादव की पार्टी है, चमार कहते हैं ये मायावती की पार्टी है, तो बाकी जो ये धोबी पासी फलाना ढेकाना जो सारे जातियां ये कहाँ जाएंगी? आज कोई रैली होती है मेरे दोस्तों, मेरे नौजवानों, कोई रैली हो
देखिए, जाति सूचक शब्द का इस्तेमाल मत करिए। आप बताइए, दलित बताइए, आप पिछड़ा वर्ग बताइए, आप मुस्लिम समाज बताइए, लेकिन आप किसी को जाति सूचक शब्द से संबोधित नहीं करेंगे।
दलित जी, पिछड़े जी जी। संबोधित ना करें, ठीक है सर, ये नहीं करेंगे। मैं दे, आप भी देखें, मैं भी देख रहा हूँ कि मान लीजिए कोई रैली होती है तो उसमें दलित की बहन बेटियां को बुलाया जाता है, क्यों नहीं क्षत्रिय ब्राह्मण की औरतें आती हैं? कभी पूछा आपने ये बात? उनको पैसा दे के उनको भीड़ जुटाया जाता है।
देखिए, आपका जो कहना है हम समझ गए कि आपका कहना है कि पैसे देकर के भीड़ बुलाई जाती है, लेकिन कौन दल बुलाता है कौन दल नहीं बुलाता हमें इसमें नहीं पड़ना। हमें इस बात की जानकारी लेनी है कि आखिरकार इस बार आजमगढ़ में कौन सा मुद्दा चुनावी मुद्दा है।
जी, आजमगढ़ में इतना मतलब जो भी लड़ा है इन्होंने आकर, प्रियंका गांधी ने कई बार आई और इन्होंने हर जहां भी जुल्म हुआ है उसके साथ ये खड़ी रही हैं, इन्होंने लड़ा है और यहाँ की जनता एकदम उत्सुक है।
एक लाइन में बताइए, प्रियंका जी की इस जनसभा से कांग्रेस को कितना फायदा होगा?
जी, बहुत लाभ होगा, क्योंकि अब पूरी तरह से एकदम मूड बना चुकी है जनता कि अब की बार दसों सीट एकदम मजबूती के साथ लड़ेगी और पूरी तरह से कहीं ना कहीं इसका रिस्पांस मिलेगा हम लोगों को। और ये प्रियंका नहीं, ये आंधी है, ये दूसरी इंदिरा गांधी है।
तो आप देख सकते हैं ये कांग्रेसी कार्यकर्ता हैं जिसमें उत्साह और जोश देखने को मिल रहा है, लेकिन इस बार आजमगढ़ में कौन-कौन से चुनावी मुद्दे हैं जिन्हें ध्यान में रखकर जनता मतदान करेगी, ये तो मतगणना के दौरान ही पता चलेगा। आजमगढ़ से वीडियो जर्नलिस्ट धीर सिंह के साथ बलराम पांडे, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।